जय श्री राम मित्रों, भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार द्वापर युग में इसी दिन भगवान विष्णु ने भगवान krishna का अवतार लिया था। हिंदू धर्म में भगवान विष्णु के अवतार माने जाने वाले श्री krishna भगवान का बहुत महत्व है। श्री krishna जन्माष्टमी भगवान श्री krishna के जन्मोत्सव के रूप में मनाई जाती है और krishna भक्तों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को जन्माष्टमी का त्योहार मनाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र में लगन वृषभ राशि और बुधवार की मध्यरात्रि प्रभु बालकृष्ण के रूप में प्रकट हुए थे। मान्यता है कि श्री krishna जन्माष्टमी का व्रत रखने और विधि विधान से प्रभु श्री krishna की पूजा करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं इस वर्ष श्री krishna जन्माष्टमी की तिथि, शुभ मुहूर्त और इस दिन का धार्मिक महत्व के बारे में। हिंदू पंचांग के अनुसार इस वर्ष भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि 26 अगस्त को सुबह तीन बजकर इकतालीस मिनट से शुरू होगी और 27 अगस्त को सुबह दो बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगी। इस वर्ष 26 अगस्त सोमवार को श्री krishna जन्माष्टमी मनाई जाएगी। जन्माष्टमी पर रोहिणी नक्षत्र शाम तीन बजकर चौवन मिनट से लेकर 27 अगस्त को शाम तीन बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। जन्माष्टमी पर श्री krishna पूजा का शुभ मुहूर्त 26 अगस्त को रात 12 बजे से बारह बजकर चौवालीस मिनट तक होगी, यानी पूजा का कुल समय 44 मिनट रहेगा। अब जान लेते हैं श्री krishna जन्माष्टमी के महत्व के बारे में। हिंदू धर्म में भगवान श्री krishna को भगवान विष्णु का अवतार माना गया है। मान्यता है कि भगवान श्री krishna की भक्ति भवसागर को पार करा देती है। इससे भक्तों को मोक्ष की प्राप्ति संभव है। श्री krishna भगवान की पूजा में जन्माष्टमी का सबसे ज्यादा महत्व है। यह दिन भगवान के पृथ्वी लोक पर प्रकट होने के दिन के रूप में मनाया जाता है। भक्त रात्रि के 12 बजे प्रभु के जन्म लेने और उन्हें पालने में डालने के तौर पर मनाते हैं। इस दिन भगवान श्री krishna की पूजा सभी प्रकार के कष्टों को हरने वाली और सभी अभिलाषाओं को पूर्ण करने वाली मानी जाती है। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसा लगा? अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना। धन्यवाद।